Hello students, welcome to Topic Touch. इस वीडियो में हम यह English story पढ़ने वाले हैं और इसका हिंदी अर्थ लगाएंगे। इसके जो सेंटेंस हैं उसमें प्रत्येक वर्ड का हिंदी अर्थ देखेंगे। सेंटेंस में जो भी टेंस आया है उसे भी हम देखेंगे और सभी जो शब्द हैं उनका करेक्ट प्रोनाउंसिएशन देखेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। कहानी का नाम है The Jealous Moon. Jealous means होता है ईर्ष्यालु और मून मीन्स होता है चंद्रमा। The Jealous Moon का क्या अर्थ हो गया? ईर्ष्यालु चंद्रमा। तो चलिए हम कहानी पढ़ते हैं। The night sky was decorated with the moon and stars. The night sky यानी कि रात का आसमान या आकाश, वॉज मीन्स था, डेकोरेटेड विद, डेकोरेटेड मीन्स सजा हुआ, विथ मीन्स से, the moon, moon मतलब चंद्रमा, एंड स्टार्स और सितारों से। तो रात का आसमान या रात का आकाश चंद्रमा और सितारों से सजा हुआ था। On the earth the people slept soundly while some sat sat up and admired the moon. तो देखिए, ऑन the earth यानी कि पृथ्वी पर, the people slept means सोए हुए थे। ये स्लीप की सेकेंड फॉर्म है, स्लेप्ट मतलब सोए थे। साउंडली यानी कि गहरी नींद में, पूरे का अर्थ ही होता है। स्लीप साउंडली का मतलब होता है गहरी नींद में सोना। ये सेकंड फॉर्म स्लेप्ट साउंडली, गहरी नींद में सोए हुए थे। तो पृथ्वी पर लोग गहरी नींद में सोए हुए थे। वाइल जबकि, सम मीन्स कुछ, सेट अप, सेट अप मतलब जागे हुए, जागे हुए थे, दोनों का अर्थ है, ठीक है ना। ये फ्रेजल वर्ब है, इसका अर्थ हो, होगा जागे हुए, कुछ जागे हुए थे। And admired the moon, admired मतलब प्रशंसा करना, मून मतलब चंद्रमा, और चंद्रमा की प्रशंसा की उन्होंने, वो प्रशंसा कर रहे थे। The moon proudly announced, the moon चंद्रमा ने, प्राउडली यानी कि गर्व के साथ या घमंड के साथ, अनाउंस्ड मतलब कहा या घोषणा की। Look all the people on the earth are admiring me. Look देखो, ऑल the people यानी कि सभी लोग, ऑन the earth पृथ्वी पर, पृथ्वी पर सभी लोग, आर मीन्स हैं, एडमायरिंग प्रशंसा कर रहे, ठीक है ना। ये है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। तो इसमें क्या होता है, जो सहायक क्रिया लगती है इज एम आर और क्रिया की I N G form, प्रशंसा कर रहे हैं, मी मतलब मेरी। तो वो कहता है कि देखो सभी जो लोग हैं पृथ्वी पर वो मेरी प्रशंसा कर रहे हैं। The moon is swollen with pride. The moon चंद्रमा, is means है, स्वोलन मतलब फूल गया, विद प्राइड यानी कि गर्व से या घमंड से। तो चंद्रमा घमंड से फूल गया।
Whispered a little star to another star. Whispered मतलब फुसफुसाया, धीरे से कहा। अ लिटिल स्टार यानी कि एक छोटे से स्टार ने, स्टार मतलब सितारा, एक छोटे सितारे ने फुसफुसाया टू एनोदर स्टार। एनोदर मतलब दूसरा, स्टार यानी कि सितारा। तो एक छोटे सितारे ने दूसरे सितारे से फुसफुसाया या धीरे से कहा कि जो चंद्रमा है वो घमंड से या गर्व से फूल गया है, क्योंकि उसकी प्रशंसा हो रही थी। It is all right if the moon is proud but it can not defeat the sun, replied the other star. तो देखिए, इट इज़ ऑल राइट, ये है सिंपल प्रेजेंट का वाक्य। इट इज़ ऑल राइट मतलब ठीक है। इफ मीन्स यदि, द मून चंद्रमा, इज मीन्स है, प्राउड मतलब घमंडी या उसे गर्व है। ठीक है यदि चंद्रमा को गर्व है, but it can not defeat the moon, but it can not defeat the sun. It means यह, कैन नॉट मतलब नहीं सकता है, डिफीट मतलब हराना, द सन यानी कि सूर्य को, परंतु यह सूर्य को या सूरज को नहीं हरा सकता है। Replied the other star, replied मतलब जवाब दिया, उत्तर दिया, द अदर स्टार दूसरे स्टार ने या सितारे ने, दूसरे स्टार ने जवाब दिया। वो क्या कहता है कि जो मून है वो भले ही उसको गर्व है, लेकिन ये क्या नहीं कर सकता है, जो सूर्य है उसको डिफीट नहीं कर सकता, उसको हरा नहीं सकता है। The moon was very upset to hear this. The moon चंद्रमा, वॉज मीन्स था, वेरी अपसेट यानी कि बहुत दुखी, ये सिंपल पास्ट का वाक्य है। टू हियर मतलब सुन करके, दिस मीन्स यह, चंद्रमा यह सुन करके बहुत दुखी था। He kept thinking of how he will defeat the sun. He means वह, केप्ट थिंकिंग पास्ट टेंस का है, जब भी ये, ये कीप की सेकंड फॉर्म है, ठीक है ना, के डबल ई पी, ये सेकंड फॉर्म, अ, के ई पी टी हो गई इसकी। तो ये जब किसी के साथ लगता है तो इसके बाद जो वर्ब आती है उसमें I N G फॉर्म लगी होती है, और कीप बताता है किसी काम को कंटिन्यू होना। तो केप्ट थिंकिंग का मतलब सोचता रहा, वह ही केप्ट थिंकिंग मतलब वह सोचता रहा। ऑफ how, how मतलब कैसे, ही विल डिफीट वह हराएगा, ये फ्यूचर इंडेफिनिट का वाक्य है कि वो कैसे हराएगा द सन यानी कि सूर्य को। तो वह सोचता रहा कि वह कैसे सूर्य को हराएगा।
Finally,
the moon struck upon an idea.
तो फाइनली यानी कि अंततः, द मून यानी कि चंद्रमा को, स्ट्रक अपॉन एन आइडिया पूरे का मतलब मन में एक विचार आया। तो पूरे सेंटेंस का अर्थ होगा अंततः चंद्रमा के मन में एक विचार आया।
In the morning he went to meet the sun. In the morning मतलब सुबह, ही मीन्स वह, वेंट मीन्स गया, ये गो की second form past indefinite tense है ये। मीट मतलब मिलने, जब भी टू लग जाता है ये इन्फिनेटिव कहलाता है, इसका अर्थ होता है ना नी ने, ठीक है, टू लगने से, जैसे टू मीट मतलब मिलने, द सन चंद्रमा से, तो वह चंद सॉरी सन मतलब सूर्य, वह सूर्य से मिलने गया। जो मून होता है वो सूर्य से मिलने के लिए जाता है। When the sun saw the moon, when means जब, द सन सूर्य ने, सॉ मीन्स देखा, द मून चंद्रमा को, जब सूर्य ने चंद्रमा को देखा, he said उसने कहा, I have come to tell you that from now, now on I will be working with you during the day. अब देखिए वो क्या कहता है, जो चंद्रमा होता है, he said उसने कहा, चंद्रमा ने क्या कहा, I have come मैं आया हूँ, ये है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस या मैं आ चुका हूँ, ये कम की थर्ड फॉर्म है। फर्स्ट फॉर्म भी कम होती है, सेकंड फॉर्म, सेकंड फॉर्म होती है केम, सी ए एम ई। सहायक क्रिया हैज have होती है, आई के साथ हैव लगा है, I have come मैं आया हूँ या मैं आ चुका हूँ, टू टेल बताने को, ठीक है ना, टू लगता है तो नानी ने आता था, जैसे टू टेल बताने को, you means तुम्हें, मैं तुम्हें बताने आया हूँ, that means की फ्रॉम now on यानी कि अब से, इसका अर्थ पूरे का हो जाएगा। I will be working मतलब मैं काम कर रहा होऊँगा, will be ये होती है फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस की, ये सहायक क्रिया है, इसके बाद क्रिया में I N G आती है। I will be working मैं काम कर, करूँगा या काम कर रहा हूँगा, विद you तुम्हारे साथ, ड्यूरिंग मीन्स के दौरान, the day यानी कि दिन, ड्यूरिंग the day मतलब दिन में या दिन के दौरान। तो देखिए वो कहता है I have come to tell you, मैं तुम्हें बताने आया हूँ कि अब से मैं दिन में तुम्हारे साथ काम करूँगा, ठीक है ना। मुझे कहता है कि दिन में अब मैं तुम्हारे साथ रहूँगा, मैं तुम्हारे साथ काम करूँगा। But moon day time is my time, but परंतु, मून चंद्रमा, परंतु चंद्रमा डे टाइम दिन का समय, is means है, my time मेरा टाइम। वो कहता है जो सूर्य है वो कहते हैं कि जो दिन का जो समय है वो मेरा समय है। You do your duty during the night, you means तुम, do means करते हो, your duty यानी कि अपनी ड्यूटी अपना कर्तव्य, ड्यूरिंग मीन्स के दौरान, the night रात, तुम अपना अपनी जो ड्यूटी है वो रात, रात में करते हो या रात के दौरान करते हो। You need to rest during the day, So that you can stay awake all night said the sun. देखिए you means तुम, नीड मतलब ज़रूरत है, ठीक है ना, ज़रूरत होना, नीड प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, तुम्हें ज़रूरत है टू रेस्ट आराम करने की, ड्यूरिंग the day दिन में, तुम्हें दिन में आराम करने की ज़रूरत है। सो that ताकि, सो that दोनों का अर्थ क्या होता है, ताकि ये कंजंक्शन है। You can stay awake, you means तुम, can means सकते हो, स्टे अवेक मतलब जगे, जागे रहना, ऑल नाइट मतलब पूरी रात, सारी रात, ताकि तुम सारी रात जाग सको। तो सूर्य कहते हैं कि तुम्हें क्या ज़रूरत है, दिन के दौरान रेस्ट करने की ज़रूरत है जिससे तुम सारी रात जागते रहो। सैड the सन, सूर्य ने कहा। I want to compete with you, I means मैं, वांट मीन्स चाहता हूँ, टू कम्पीट, ठीक है, ये है इन्फिनेटिव, टू लगा इसमें भी। कम कम्पीट का मतलब होता है प्रतिस्पर्धा करना, दूसरे से एक प्रकार से बराबरी करने की कोशिश करना। विद you तुमसे, मैं तुमसे क्या करना चाहता हूँ, तुम्हारी बराबरी करना चाहता हूँ या तुमसे प्रतिस्पर्धा करना चाहता हूँ। चैलेंज the moon, moon चंद्रमा ने चैलेंज किया किसको, सूर्य को, ठीक है ना। चैलेंज मतलब चुनौती दी, सूर्य जो चंद्रमा होता है उसने चुनौती दी कि मैं तुम्हारे साथ तुम्हारी बराबरी करना चाहता हूँ। The stars say that you are better than me. The stars, stars मतलब सितारे, से मीन्स कहते हैं, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, से, ठीक है ना, फर्स्ट फॉर्म लगी। सितारे कहते हैं कि you are तुम हो, बेटर, बेटर मतलब अधिक अच्छे, देन मी मतलब मुझसे। ये गुड की कंपैरेटिव डिग्री है, ये सुपरलेटिव होती है बेस्ट, ठीक है ना, पॉजिटिव गुड फिर बेटर बेस्ट। तो you are better than me, तुम मुझसे अधिक अच्छे हो। I want to prove to them that it is not true. अब चंद्रमा आगे क्या कहता है, I means मैं वांट चाहता हूँ, टू प्रूव मतलब सिद्ध करना, मैं सिद्ध करना चाहता हूँ, टू देम उनको, उनको मतलब जो सितारे बात कर रहे हैं कि तुम ज़्यादा अच्छे हो, तो मैं उनके लिए प्रूव करना चाहता हूँ, ये बात सिद्ध करना चाहता हूँ, दैट की, that means कि it is not true, कि ये सही नहीं है। इसके बाद आगे, but how will we find that out. But परंतु, how means कैसे, will means गाएगी, we means हम। देखिए फाइंड आउट मतलब होता पता करना, पता लगाना, दैट मतलब वह है। तो सूर्य कहता है कि आस्क the सन, देखिए सूर्य ने पूछा, सूर्य ने पूछा कि परंतु हम यह कैसे पता लगा सकते हैं, कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं।
I will stay here with you. I means मैं, will means गाएँगे, स्टे मीन्स ठहरना, रुकना, here means यहाँ, विद you तुम्हारे साथ, मैं यहाँ तुम्हारे साथ रुकूँगा। We will then see who is liked more by people. We means हम, will means गाएँगे, then means तब, सी मतलब देखना, हम तब देखेंगे, ठीक है ना, फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस है। हु मतलब कौन, is means है लाइक्ड, हु इज लाइक्ड, ठीक है, ये पैसिव वॉइस है, इज के साथ जब थर्ड फॉर्म लगती है तो पैसिव वॉइस में क्या होता है, बाई लगा रहता है। देखिए इज के बाद थर्ड फॉर्म, उसके बाद ये, ये, ये लिखा बाई पीपल। तो हु इज लाइक्ड मतलब इसका अर्थ देखिए कैसे लगता है, हु इज लाइक्ड कौन पसंद किया जाता है, मोर मतलब अधिक, बाई पीपल लोगों के द्वारा, तो लोगों के द्वारा कौन अधिक पसंद किया जाता है ये हम देखेंगे। तो सूर्य क्या, चंद्रमा क्या कह देता है कि मैं यहाँ पर रुकूँगा दिन में तुम्हारे साथ, और फिर हम देखेंगे कि जो लोग हैं वो किसको ज़्यादा पसंद करते हैं, यू और मी, तुमको अथवा मुझे। This way we will know who is greater. This way इस तरीके से, we will know हम जानेंगे, हु मीन्स कौन, is means है ग्रेटर अधिक महान, इस तरीके से हम जानेंगे कि कौन ज़्यादा महान है। रिप्लाइड द मून, चंद्रमा ने उत्तर दिया। The sun laughed and said, the sun Surya, laughed means हंसा, एंड सैड और कहा, सूरज जो है वो हंसा, एंड सैड उसने कहा, listen moon, my glow is stronger than yours. वो कहता है लिसन मून यानी कि चंद्रमा सुनो, माई ग्लो मेरा जो ग्लो है, मेरी ग्लो का मतलब होता है चमक, मेरी चमक जो है is means है स्ट्रॉन्गर यानी कि अधिक तेज, देन योर्स मतलब तुमसे, ठीक है ना, तो मेरी चमक तुमसे अधिक है। People will not be able to see you at all when I shine in the sky. People लोग, will not be मतलब नहीं होंगे, फ्यूचर इंडेफिनिट है, एबल मतलब योग्य, टू सी देखना, you means तुम्हें, एट ऑल मतलब बिल्कुल भी, एट ऑल का अर्थ होता है, आप इसे नोट कर लीजिएगा, ठीक है। ऑल का मतलब होता है सभी, एट ऑल मतलब बिल्कुल भी। तो लोग, आ, तुम्हें बिल्कुल भी देखने में योग्य नहीं होंगे, या लोग तुम्हें बिल्कुल भी नहीं देख पाएँगे। व्हेन जब, I means मैं, शाइन मतलब चमकना, इन the sky आकाश में, जब मैं आकाश में चमकूँगा तो लोग तुम्हें बिल्कुल भी नहीं देख पाएँगे। But the moon was not willing to listen to the sun. But परंतु, the moon चंद्रमा, वाज not नहीं, नहीं था, विलिंग मतलब इच्छुक, टू लिसन सुनना, टू the सन सूर्य को, परंतु चंद्रमा सूर्य को सुनने का इच्छुक नहीं था, उसकी बात नहीं सुनना चाहता था वो।
The moon stayed in the sky during day time. The moon चंद्रमा, स्टेड मतलब रुका रहा, इन द स्काई आकाश में, ड्यूरिंग मीन्स के दौरान, डे टाइम मतलब दिन के। तो चंद्रमा ड्यूरिंग डे टाइम मतलब दिन के दौरान आकाश में रुका रहा। And as the sun has warned, and means और, एज मीन्स जैसा कि, द सन सूर्य, हैज़ मीन्स चुका था, ये यह प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, वार्न मतलब चेतावनी देना, वार्न होती first form W A R N, ये थर्ड फॉर्म लगी है, थर्ड फॉर्म लगती है प्रेजेंट परफेक्ट में। और जैसा कि सूर्य ने वार्न किया था, चेतावनी दी थी, nobody greeted him, nobody किसी ने भी, ग्रीटेड मतलब अभिवादन किया, हिम मतलब उसका, किसी ने भी उसका अभिवादन नहीं किया। Everyone greeted the sun, everyone सभी ने, ग्रीटेड मतलब अभिवादन किया, द सन सूर्य का, सभी ने सूर्य का अभिवादन किया। बाय द टाइम मतलब समय गुजरने के साथ, इट वॉज इवनिंग शाम हो गई या शाम हो गई थी। The moon was disappointed, the moon चंद्रमा, वॉज मीन्स था, डिसअपॉइंटेड यानी कि निराश, चंद्रमा निराश था या दुखी हो गया था। तो कहानी का मोरल है, शिक्षा क्या मिलती है, don't be jealous of others. Don't be, don't मतलब नहीं, ये है इम्परेटिव सेंटेंस, डू नॉट का शॉर्ट फॉर्म लिखा है don't be jealous. Jealous of means होता है, देखिए ज्वेलस मीन्स होता है ईर्ष्या करना, और बी इसको वर्ब बनाने के लिए, क्रिया बनाने के लिए बी लिखा है। तो डोंट बी ज्वेलस मतलब जलो मत, ऑफ अदर्स दूसरों से, दूसरों से मत जलो। ये प्रपोजिशन कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं कि ज्वेलस के साथ कौन सा प्रपोजिशन आता है, तो ऑफ आता है। तो इस तरीके से ये स्टोरी कंप्लीट होती है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है इसे लाइक कीजिए। इसी तरह की और वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।